दोस्तों Honor 9X और 9X Pro को चाइना के अंदर लांच कर दिया गया है जहां पर आपको 14 आजागे प्राइस में किरिन 810 दिया गया है इसके लावाद यहां पर आपको पॉपफ सेल्फी कैमरा देखने के मिलता है और 48 मेगा पिक्सल का इसका मेंन कैमरा है तो दोस्तों आगे इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Honor 9X और 9X Pro की कम्प्ली स्पेसिफिकेशन दोने इस स्मार्टफोन में आपको क्या फर्क देखने के मिलेगा इंडिया में यह कब तक लांच होगा किस प्राइस में से लांच किया गया है और जो भी लांच होगा इंडिया में किन स्मार्टफोन के साथ यह कंपीट करेगा तो ऐसे में दोस्तों इस वीडियो का आप तुरंट लाइक कर दीजिए चैनलों के सब्सक्राइब करके बेल आइकन की बढ़ा देना आपको ट्रिपल कैमरा सेटप देखने के मिलता है और यहां पर जो फिंगर्प्रिंट स्कैनर दोस्तों वह यहां पर आपको साइड भी दिया गया है यानि कि जो इसका पावर का ओन और बटन है उसे आप यहां पर एक फिंगर्प्रिंट स्कैनर के जैसा यूज कर पाओ गया है दोस्तों डिस्प्ले के बारें बात करें तो यहां पर 6.59 इंच का IPS L3D दिस्प्ले दिया गया है जिसकी रेजुलूशन है Full HD Plus और यहां पर आपको completely एक bezel-less smartphone देखने मिलेगा किसी भी तरह का कोल भी notch यहां पर नहीं दिया गया फुल की डिस्प्ले के साथ आता है और ऐसे में बात करें इसके cameras की तो दो नहीं smartphone आने वाले pop-up selfie camera के साथ जहां पर आपको 16MP camera देखने मिलेगा जिसका aperture है f2.0 वहीं पर 9x में पीछे के तरफ दिया गया dual camera जिसमें में camera 48MP का और इसका aperture है f1.8 और यहां पर एक 2MP depth sensor पी दिया गया 9x pro में दिया गया triple camera जहां पर main camera 48MP 8MP का यहां पर एक ultrawide lens दिया गया और 2MP depth sensor तो यहां पर camera का performance जो है दोने smartphone से यहां पर आपको काफी अच्छा मिलने वाला है बात करें performance की तो दोने smartphone आएंगे सेम प्रसेशन सा जो है high silicon kirin 810 जिसे बना गया 7nm technology के बेस पर यह octa core processor है और इसका performance आपको बिल्कुल वैसे मिलेगा जैसा performance आपको फिलाल snapdragon 730 से देखने के मिलता है जो कि फिलाल redmi k20 में दिया गया है और gaming के यहां पर GP दिये गया माली का g52 जो कि gpu turbo 3.0 के support के साथ आएगा जो कि आपके gaming experience को और भी बेटर यहां पर बनाने वाला है दो फोन का power करेगा 4000 mh की battery जो type c के साथ आएगा लेकिन यहां पर आपको किसी भी तरह का कोई भी fast charging support देखने के लिए नहीं मिलेगा ओ इसके बात करें तो यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर आपको UFS 2.1 का flash memory के साथ LPDDR4X का RAM देखने के मिल जाएगा जापने 9X आने वाला है तीं variant के साथ 4GB प्लस 64GB इसकी प्राइज है 14,000 रुपीज 6GB 64GB इसकी प्राइज दो वेरेंट के साथ जाप आपको 8GB प्लस 128GB का वेरेंट का प्राइज है 24,000 रुपीज तो यहाँ पर जो 4GB प्लस 64GB वाला जो वेरेंट है 14,000 रुपीस में ये काफी killer option है और दोने स्मार्टफोन अगर 9X और 9X Pro को अगर compare करोगे तो यहाँ पर स्रिफ आपको camera ही में ही फरक देखने के मिलता है बागी सब कुछ यहाँ पर बिल्कुल सेम है दोस्तों उमीद करते हैं कि यह स्मार्टफोन इसी pricing के साथ आपको इंडिया में भी देखने के मिल जाएगा और यह अगस्त के महने में यहाँ पर launch होने वाला है और जैसी दोस्तों इंडिया में लाँच होगा यह सीधर सीधर टककर देने वाला है 32 में आप इसके लाँ सेल्फी कैमरा दिया गया है तो कहीना कोई slightly मुझे वहाँ यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर के साथ कंपेर करते हैं तो यहाँ पर आपको 9x और 9x प्रो में आपको इन डिस्पें फिंगर प्रिंस काना देखने के नहीं मिलेगा और एमोले डिस्प्ले भी यहाँ पर देखने के नहीं मिलेगा और इसके लाँब दोस्तों अगर आप कंपेर करते हैं रेद्मी के 20 के साथ तो वहाँ पर 730 और किरेंट 10 है तो दोने का परफॉर्मेंस आपको लगता कि यहाँ पर वीवो जीवन प्रो या फिर रियल्म एक्स या फिर रेड्मी के 20 एक बैटर ऑप्शन है तो आज के इस वीडियो का पसंद आए तो वीडियो का लाइक कर दी जाए चैनल के सब्सक्राइब अगर आपको कोई भी सवाल या शुजावे तो सा कमे करिए आज के शुड़ों के देखने के लापको बहुत बहुत धनेवाज जय हैं